नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 22 NOVEMBER 2020 और 22 NOVEMBER 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जिले में चांदन नदी में पुराने भवनों के अवशेष मिले हैं? ठीक है, यानी पुराना अवशेष मिला है भवन का, तो ये चांदन नदी में मिला है और ये मिला है बांका जिला में। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और जो अवशेष मिले हैं उसका इमेज आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, यही नदी में मिला है, एक दीवार टाइप का मिला है, ठीक है। तो ए ऑप्शन सही हो गया इसका बांका। बांका जिले में चांदन नदी में करीब 50 फीट की दूरी तक पुराने भवनों की तरह अवशेष मिले हैं। अनुमानतः बताया जा रहा है कि यह अवशेष छठी शताब्दी से पहले की है। अब दोस्तों नाम आया है बांका जिला का, तो इसके बारे में जानते हैं। तो बांका जिला जो है दोस्तों ये भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं भागलपुर प्रमंडल का लोकेशन। तो दोस्तों इस मैप में अगर देखा जाए तो ये दो जिला जो देख रहे हैं लाइट ग्रीन कलर का जो एरिया है ये है भागलपुर प्रमंडल। और भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत दो ही जिला आता है, भागलपुर और बांका, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं। और अगर बांका जिला का बात किया जाए तो यहाँ पे आता है बांका जिला। बांका जिला का सीमा जमुई, मुंगेर और भागलपुर से सटा हुआ है, ठीक है। और बांका जिला का स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ है। क्षेत्रफल तीन हज़ार उन्नीस वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या है बीस लाख चौंतीस हज़ार सात सौ तिरसठ व्यक्ति। जनसंख्या का छः सौ चौहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो गया। लिंगानुपात है नौ सौ सात महिला प्रति एक हज़ार पुरुष। साक्षरता दर अंठावन दशमलव एक सात प्रतिशत। प्रमुख उद्योग हो गया चीनी उद्योग। प्रमुख फसल गन्ना, धान और गेहूं हो गया। प्रमुख नदी हो गया चांदन। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा बिहार का महापर्व छठ पूजा पर आधारित डाक टिकट का विमोचन किया गया है? तो छठ पूजा पे आधारित डाक टिकट का विमोचन किया गया है रविशंकर प्रसाद जी के द्वारा। डी ऑप्शन सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं यही डाक टिकट जारी किया गया है, छठ पूजा पर आधारित यह डाक टिकट है। और भारतीय डाक विभाग के बिहार परिमंडल की ओर से केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नई दिल्ली से छठ पूजा का माई स्टम्प विमोचन का विमोचन किए हैं। स्थानीय तौर पर पटना में डाक विभाग के मेघदूत भवन में स्टाम्प को जारी किया गया है। इस स्टाम्प पर 1830 ईस्वी में गंगा घाट पर छठ करती महिलाओं का चित्र है। यह पेंटिंग लंदन स्थित विक्टोरिया अल्बर्ट म्यूजियम में उपलब्ध थी और यह पटना कलम शैली का पेंटिंग है, ठीक है। बहुत भी भी क्वेश्चन बन सकता है इसे, ठीक है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार विधानसभा के नए मंत्रिमंडल में शिक्षा मंत्री के रूप में चयनित मेवालाल चौधरी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो शिक्षा मंत्री का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? तो अशोक चौधरी जी को सौंपा गया है। सी ऑप्शन सही हो गया। और अशोक चौधरी को बिहार के भवन निर्माण और समाज कल्याण विभाग का मंत्रालय भी दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में गोवा के पूर्व राज्यपाल मृदुला सिन्हा का निधन हो गया है, तो वे बिहार के किस जिला की रहने वाली थी? मृदुला सिन्हा जो थी दोस्तों, यह मुजफ्फरपुर की रहने वाली थी और उनका जन्म स्थान है बिहार का मुजफ्फरपुर जिला। ए ऑप्शन सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं यह एक, यही है मृदुला सिन्हा जी। और मृदुला सिन्हा जी राजनीतिक के साथ साथ दोस्तों एक लेखिका भी थी, ठीक है, एक साहित्यकार थी। तो मृदुला सिन्हा एक प्रख्यात साहित्यकार भी थी जिन्होंने साहित्य और संस्कृति की दुनिया में व्यापक योगदान दिया है। वे पांचवा स्तंभ नामक पत्रिका की संपादक भी थी। उत्तर प्रदेश राज्य की ओर से हिंदी संस्थान का साहित्य भूषण सम्मान, दीनदयाल उपाध्याय पुरस्कार समेत कई पुरस्कार से इनको नवाजा जा चुका था। ये भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष भी रह चुकी हैं। बिहार पर आधारित पुस्तकों में इनके द्वारा बिहार की लोक गाथाएं नामक पुस्तक को दो भागों में लिखा गया है, जो कि एक कहानी संग्रह है। उनके द्वारा लिखी गई अन्य पुस्तकों में नई देवयानी, जियो मेहंदी को रंग, घरवास, यायावरी आंखों से, देखन में छोटे लगे, ढाई बीघा जमीन, मात्र देह नहीं औरत, विकास का विश्वास और साक्षात्कार ये प्रमुख है। ठीक है, ये इनके द्वारा लिखा गया यह सभी पुस्तक हैं। तो पुस्तक लेखन में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इससे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार विधान परिषद में आचार समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त की मनोनीत किया गया है? तो आचार समिति के अध्यक्ष चुने गए हैं दोस्तों सुशील कुमार मोदी जी। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। आचार समिति के पहले अध्यक्ष जो थे ये नीतीश कुमार जी थे, जो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी थे। बाद में राम बच्चन राय और पी के शाही को इस समिति का अध्यक्ष बनाया गया और इस बार सुशील कुमार मोदी को यह जिम्मेदारी दी गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में स्वच्छ भारत मिशन के तहत बिहार के किस जिला को जिला श्रेणी में उत्कृष्ट योगदान के लिए जल शक्ति मंत्रालय की ओर से देश में द्वितीय पुरस्कार दिया गया है? तो बिहार के पूर्वी चंपारण को मिला है द्वितीय पुरस्कार, ठीक है, जिला श्रेणी में। बी ऑप्शन सही हो गया। पहला स्थान पंजाब के मोगा जिले को जिला को मिला है और दूसरा स्थान मिला है बिहार के पूर्वी चंपारण जिला को। पूर्वी चंपारण जिला बिहार का पहला जिला बन गया है जिसे यह सम्मान दिया गया है। अब दोस्तों नाम है पूर्वी चंपारण का, तो इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे पूर्वी चंपारण किस प्रमंडल में आता है। तो पूर्वी चंपारण जो है दोस्तों ये तिरहुत प्रमंडल में आता है। तो चलिए तिरहुत प्रमंडल का लोकेशन देख लेते हैं।
तो दोस्तों इस मैप में जो देख रहे हैं ये ग्रीन कलर का एरिया, ठीक है, ये तिरहुत प्रमंडल है। तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत देखिए कौन कौन सा जिला आ रहा है, तो पश्चिमी चंपारण हो गया, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर और वैशाली, ठीक है, ये सभी जिला आते हैं। और दोस्तों अगर पूर्वी चंपारण का लोकेशन का बात किया जाए जिला का, तो ये है पूर्वी चंपारण जिला। इसका सीमा देखिए पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, शिवहर और सीतामढ़ी से सटा हुआ है। इसके साथ ही यह भारत नेपाल के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाती है, ठीक है, कि ये क्षेत्र जो देख रहे हैं ये पूरा नेपाल का क्षेत्र है, तो पूर्वी चंपारण जिला का सीमा नेपाल से भी सटा हुआ है। तो नेपाल से सटे हुए सभी जिलों को एक बार देख लेते हैं। तो पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज, ये सभी जिला जो है बिहार के नेपाल से सटा हुआ है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। और चंपारण को विभाजित करके उन्नीस सौ इकहत्तर में बनाए गए पूर्वी चंपारण का मुख्यालय मोतिहारी में है और तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत आता है, मैंने बता चुका हूँ। और यहाँ का प्रमुख नदी जो है गंडक और सिकरहना है, ठीक है। प्रमुख फसल धान, गन्ना, जूट हो गया। प्रमुख उद्योग हो गया चीनी मिल और बटन उद्योग। चंपारण जनपद के केसरिया स्तूप का पता कनिंघम में लगाया था। उन्नीस सौ अंठानवे में भारतीय पुरातत्व विभाग के द्वारा उत्खनन के उपरांत इस जगह का पर्यटन और ऐतिहासिक रूप में महत्व बढ़ गया। पुरातत्ववेत्ताओं के अनुसार यह बौद्ध स्तूप दुनिया की सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप में से एक है। सन 1934 में आए भयानक भूकंप से पहले इसकी ऊंचाई 123 फीट थी, लेकिन वर्तमान में इसकी ऊंचाई 104 फीट है, जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप इसको बनाता है। जबकि इंडोनेशिया स्थित विश्व प्रसिद्ध बोरोबुदुर जावा बौद्ध स्तूप की ऊंचाई जो है 103 फीट है, ठीक है, और इसकी ऊंचाई जो है वर्तमान में 104 फीट है। और अंग्रेजी साहित्य के महान लेखक जॉर्ज ऑरवेल का जन्म 25 जून 1903 को मोतिहारी में हुआ था, जो कि पूर्वी चंपारण का मुख्यालय है। अठारह सौ छियासठ से छियासी के नील खेतिहारों के बिहार में हुए विद्रोह का क्षेत्र चंपारण और मुजफ्फरपुर था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार के किस कृषि संस्थान के द्वारा महीने में चार बार ई चौपाल का आयोजन किया जाएगा? तो महीने में चार बार ई चौपाल का आयोजन किया जाएगा बिहार कृषि विश्वविद्यालय भागलपुर के द्वारा। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन और उद्यान विषयों पर चौपाल का आयोजन किया जाएगा, जिसमें किसान लोग भाग लेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रोटेम स्पीकर के तौर पे जीतन राम मांझी को किसने शपथ दिलाई है? तो प्रोटेम स्पीकर, विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के तौर पे जीतन राम मांझी जी को शपथ दिलाए हैं राज्यपाल फागू चौहान जी। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा हम राजनीतिक दल के विधायक हैं जीतन राम मांझी, ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के पिछले वीडियो के रिवीजन के प्रश्न के तरफ। तो पिछले वीडियो का रिवीजन का पहला प्रश्न था, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में कितने प्रतिशत वोट नोटा को दिया गया है? तो एक दशमलव छः आठ प्रतिशत, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और दूसरा प्रश्न था, हाल ही में बिहार के बेगूसराय जिला के कांवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है, तो इस झील को किस वर्ष पक्षी विहार का दर्जा दिया गया? तो उन्नीस सौ नवासी में। ए ऑप्शन सही हो गया। ये वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ज़्यादा चांसेस है इसका आने का। तो पिछले वीडियो के प्रश्नों का सही उत्तर हो गया सी और ए, ठीक है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, जिसको ट्राई हम लोग कहते हैं, की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार दूरसंचार घनत्व के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है? दूसरा प्रश्न है आज का, हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर सातवीं बार राजभवन परिसर में कहाँ पर शपथ लिया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।